Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हैं FIN NIFTY के बारे में। आज का दिन बहुत ही बढ़िया था। अगर हम बात करें इंडेक्स की तो दो परसेंट के ऊपर भागा है FIN NIFTY. अगर Nifty की बात करें, banknifty की बात करें तो वो भी बढ़िया भागे हैं, बट आज हम ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए, उसके पीछे रीज़न बताऊंगा, लेकिन जितना किया है वो पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। तो ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप जाके इधर ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पर हमारे मेंबर्स के प्रॉफिट, आप लोग को जो ट्रेड देता हूँ वो सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो प्रॉफिट की बात कर लेते हैं मेंबर्स के। मॉर्निंग में ये प्रॉफिट कुछ हुए थे जो आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक ठाक प्रॉफिट था मॉर्निंग में। हमारा एक रूल है कि हम ग्यारह से एक बजे के बीच में काम नहीं कर, करते हैं और वही दिक्कत हुई। आप देख सकते हो कितना लिमिटेड स्क्रीनशॉट है, यानी कितना लिमिटेड पैसा बना है लोगों का। अब उसके पीछे का रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। मैंने आप लोगों को बोला था आप कॉल साइड में जाने के लिए forty six thousand six twenty के ऊपर आप प्लान करते तो आप बढ़िया टारगेट पा पाते, लेकिन एक दो बार आपका छोटा छोटा एसएल भी जाता है यहाँ पर। तो अब बात करेंगे FIN NIFTY की। तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में क्लियर कट एक बात बताई थी कि हमारे लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। मैंने आप लोगों को बोला था कल के दिन में कि ये हमारा मार्केट ये लेवल निकालेगा, ये ट्रेंड लाइन निकालेगा और पुल बैक के ऊपर आपको ट्रेड लेना है। और आप देख सकते हैं कि मार्केट ने ये लेवल्स निकाले हैं सुबह, उसके बाद एक पुल बैक आया तो आपका ट्रेड यहाँ चालू होता। हालांकि ये एरिया काफ़ी साइडवेज था, लेकिन आपका कभी एसएल हंट नहीं होता जो आपका यहाँ पर था। और उसके बाद आप देख सकते हो क्या बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम आपको पूरा दिन देखने को मिला है। ठीक है, ये तो बात हो गई कि हाँ हमने जो बताया वैसा हुआ। हालांकि ये उम्मीद नहीं थी कि मार्केट दो, दो परसेंट ऊपर चला जाएगा। ठीक है, मोस्टली साइडवेज मार्केट रहता है और कल हमारा एक्सपायरी था तो कल हमें बढ़िया मूव नहीं देखने को मिला था मार्केट के अंदर। अब नेक्स्ट क्या कर सकते हैं वो हम बात कर लेते हैं, क्योंकि अब एक्चुअली कल भी मार्केट ओपन है बट हम काम नहीं करेंगे, आ, लेकिन फिर भी बता देता हूं कि कल आप किस तरीके से प्लान करना चाहिए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट लेवल है जिधर आज मार्केट रुका है जाके, जो आप देख सकते हैं। ठीक है, ये लेवल पर मार्केट रुका है, देखने को मिल रहा है। अब इसके ऊपर के आपके लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल जो कल के रहने वाले हैं वो मार्क कर देता हूँ मैं। ओके, हमारा मार्केट यहाँ पे जाके ये देखो, अब मार्केट ने एक रेंज बना दी है, छोटी सी एक रेंज है, आप इसको नोटिस करो। ठीक है, ये वाला एरिया, एक सेकंड दो, थोड़ा बेहतर तरीके से इसको बनाने दो सो that आपको बेहतर तरीके से समझा भी पाऊँ। अब यहाँ पर ना थोड़ा सा आपको काम होके करना पड़ेगा काम, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो एक बहुत बड़ा गैप है, ये देखो, एक सेकंड पीछे जाने दो मुझे, ये देखो देख रहे हो जब मार्केट में फॉल आया था, ये उस टाइम की कहानी है। तो यहाँ पर हमको थोड़ा सा बेहतर तरीके से काम करना पड़ेगा, तब जाके आपका यहाँ पर पैसा बनेगा। अगर हम कल कॉल साइड निकलते हैं तो आपके लिए ऑब्वियस है जो डे हाई है आज का वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यानी कि 20,860 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है अपसाइड के लिए। और डाउन साइड हम कब तक ट्रेड नहीं प्लान कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि लोग प्रॉफिट में होंगे, लोग होल्ड करके जाएंगे। जो लोगों ने यहाँ पर बाइंग की है, जो लोगों ने यहाँ पर बाइंग की है, वो अभी तक इसमें से निकले नहीं है। पुट के लिए अभी कोई बैठा ही नहीं है। तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है 20,750 के आसपास का, एक इंपॉर्टेंट लेवल है 20,860 के आसपास का, ठीक है। अब पॉइंट इस, इस 100 पॉइंट में किस तरीके से ट्रेड की जाएगी ये काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी रहने वाला है हमारे लिए कल। आ, वैसे कल आई थिंक एक एक घंटे के लिए मार्केट ओपन है मॉर्निंग और इवनिंग टाइम में, उसके अलावा नहीं है। तो देख लेना, वॉलेटिलिटी काफ़ी हाई रहेगी इस बात पे, या तो बिल्कुल डल रहेगा मार्केट या वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहने वाली है और आपका लॉसेस के चांसेस बढ़ेंगे ऐसे मार्केट में, बस यही बोल सकता हूँ। तो हमें अपसाइड के तो पता है कि हमें कब निकलना है। अपसाइड के लिए एक भी अच्छी कैंडल यहाँ पर क्लोजिंग देगी तो हम अपसाइड का प्लान कर लेंगे 20,860 के ऊपर जो हमें देखने को मिल रहा है। बट डाउन साइड के लिए हमें जो लास्ट रिसेंट लो है वो है, ओके, हम डाउन साइड का प्लान करेंगे 20,800 के नीचे पहला और 20,740-50 के नीचे दूसरा। ये हमारा प्लान रहने वाला है FIN NIFTY के अंदर कल के लिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो गया है मार्केट, तो जो लेवल्स है ना आज के बेस पे नहीं निकाल सकते आज जो मार्केट ने किया। लेकिन देखो हमने आपको ट्रेंड लाइन दिया था, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया है, आपने इस सपोर्ट के ऊपर भी लिया होता ना, ये देखो 20,600 का, तो भी आप एक बढ़िया पैसा आज के दिन बना लेते। ओके, अब आपको क्या करना है, आपको करना है हमारा चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक, एंड सबसे इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम पर हो जाओ ज्वाइन, बिकॉज वहाँ पर आपको भी ट्रेड्स मिल सकते हैं स्कैल्पिंग के, और बाकी तो सब कुछ मैं आप लोगों को दिखाता ही हूँ। तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, कमेंट कर दो। मिलते हैं आप लोगों को nifty और banknifty की वीडियो में। Thank you so much.